हे गाइस, आप सभी को नमस्कार। मैं Aryan Dhakad, anchor and motivational speaker, DHAKAD LIVE NEWS में आपका स्वागत है। इस वक्त हम मौजूद हैं मध्य प्रदेश के मंदसौर तहसील के भानपुरा क्षेत्र में और भानपुरा क्षेत्र के संधारा गांव में इस वक्त हम उस क्षेत्र पर मौजूद हैं, जो कि एक बहुत ही पुराना, लगभग सौ डेढ़ सौ दो सौ साल पुराना एक स्थान यहाँ पर माना जाता है, जो कि मऊ दरबार से संबंधित खींची दरबार का एक स्थान है, जो महू के एक महाराजा हुआ करते थे। वो काफ़ी सारे अलग अलग भाइयों का उनका एक भाग रहा है हमेशा शुरू से। और यहाँ भी एक ये महू के दरबार जो खींची, जिनको कि खींची दरबार बोला जाता है, ये अपन जब भानपुरा के नज़दीक संधारा में लेदी चौराहे की तरफ आएंगे तो रास्ते में आपको उल्टे हाथ की तरफ पड़ेगा। ये बहुत ही प्रसिद्ध स्थान, लोगों की जानकारी में भले ही कम हो, लेकिन इसका महत्व बहुत ज़्यादा है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर ये खींची दरबार की जो है ये मूर्ति स्थापना की गई थी। अभी से दो तीन साल पहले यहाँ पर ये पूरा का पूरा एक स्थान यहाँ पर इसको अच्छी प्रकार से बनाया गया है, जिसमें कि विशेष रूप से कोड़किया परिवार और मदन लाल जी धाकड़ उनके पूरे फैमिली का विशेष इसको बनाने में प्रयास योगदान रहा। और आप देख सकते हैं कि इतना बड़ा ये बड़का पेड़ यहाँ पर है, जो कि उस समय से लगभग लगभग बताया जाता है जब यहाँ पर ने कहीं स्थापना की गई खींची दरबार की। आप देख सकते हैं कि ये इतना बड़ा भव्य बड़का पेड़, इसका भी एक अपना ही अलग महत्व है, क्योंकि इतने बड़े पेड़ आपको अब बहुत कम मिलेंगे। ऐसी अवस्था में ये बड़का पेड़ आप देख सकते हैं खींची दरबार के पीछे की तरफ इनको कहीं ना कहीं एक छाया के रूप में, इनके लिए एक कहीं ना कहीं मुकुट के रूप में जिस प्रकार से यहाँ पर प्राकृतिक की ओर से बना हुआ है, ये बहुत ही सुंदर और महत्वपूर्ण स्थान है। हम आपको बता देना चाहते हैं कि हमारी ओर से भी एक छोटी सी मन्नत यहाँ पे मांगी गई थी और खींची दरबार ने वो पूरी की। आज एक बार फिर से इनके पास आने का और इनको कहीं ना कहीं याद करने का अवसर सौभाग्य हमें मिला। तो आप सभी दर्शकों से निवेदन करता हूं कि अगर आपको लगता है कि खींची दरबार के कहीं ना कहीं सानिध्य में आपके जीवन में कुछ बदलाव आ सकता है, तो आप इस स्थान पर जरूर आइए, जो कि संधारा गांव के बिल्कुल नज़दीक है। लेदी चौराहा से आपके ठीक उल्टे हाथ पे पड़ेगा, जो कि लगभग एक किलोमीटर या आधे पौने किलोमीटर दूर है संधारा से। बहुत ही अच्छा और एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक पुराना स्थान है। और आप सभी से निवेदन है कि इस कवरेज को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि ऐसे महत्वपूर्ण स्थान जिनकी जानकारी आपको नहीं है, ऐसी जानकारी अगर हम तक पहुंचाने में हम आपको पहुंचा रहे हैं तो आप भी किसी अन्य भक्त तक पहुंचाएं। तो बने रहिए आपके अपने news channel DHAKAD LIVE NEWS के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय खींची दरबार। धन्यवाद।